अस्सलाम वालेकुम। आप लोगों ने इस वीडियो के अंदर आप लोगों ने समझना है कि कैटलॉग मैनेजर के अंदर आप लोग किस तरीके से वन बाय वन मैनुअली आप लोग अपलोड कर सकते हैं। और इस वीडियो के अंदर मैं आपको कंप्लीट आप लोगों को बताता हूँ। आप लोगों ने सिंपली आइटम्स के ऊपर जैसे मैंने आप लोगों को बताया था, ऐड आइटम के ऊपर आप लोगों ने क्लिक करना है, मैनुअल के ऊपर आप लोगों ने क्लिक करना है। और यहाँ पे जैसे मैं ऑलरेडी आप लोगों को अपलोड करके दिखा चुका हूँ। अब फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे अपलोड जो ऑलरेडी प्रोडक्ट है मैं क्या चीज़ ऐड करना चाहता हूँ, जैसे हैंड वाटर पंप है, वाटर पंप अभी मैनुअली आप लोगों को करके दिखा रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं अपने स्टोर पे आता हूँ, हैंड वाटर पंप जी मेरे पास कहाँ पड़ा हुआ है, ये देखें वो रिफ़्रेश नहीं हुआ था तो इस वजह से शो नहीं हो रहा। ये है हैंड वाटर पंप है। यहाँ से मैं सिर्फ डिस्क्रिप्शन यहाँ से उठा लेता हूँ और कोशिश करनी है आप लोगों ने सेम, क्योंकि ये आप लोगों की सिंक होती है आपकी वेबसाइट के साथ। हैंड वाटर पंप है, ट्वेंटी फाइव रेट लिखा हुआ है थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ की बजाय। तो यहाँ पे मैं आया हूँ, यहाँ पे आप लोगों ने सिंपली डिस्क्रिप्शन में ऐड करना है और जो हैंड वाटर पंप का जो यहाँ पे जो आप लोगों को लिंक नज़र आ रहा है ये जस्ट आप लोगों ने कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद ये जस्ट यहाँ पे आप लोगों ने पेस्ट कर देना है। और एक चीज़ यहाँ पे इमेज आप लोगों ने यहाँ पे चूज़ फाइल के ऊपर जाना है। यहाँ पे जाने के बाद आप लोगों ने क्लिक करना है और ये आप लोगों की सिंपली अपलोड हो गई है, ठीक है। ये चीज़ आ गई है। अब आप लोगों ने यहाँ पे प्राइस मेंशन करनी है। इसकी प्राइस है जी thirty five thousand, thirty five hundred और सेल प्राइस आप लोगों ने क्या देनी है जी पच्चीस सौ रुपया, जो ऑलरेडी वहाँ पे शो हो रही है। सिलेक्ट कैटेगरी है, आपको कैटेगरी यहाँ पे बताना चाहते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड है तो यहाँ पे आप इलेक्ट्रॉनिक्स लिख सकते हैं, जो भी आपकी कैटेगरी है वो आप दे सकते हैं। इन स्टॉक है जी, बिल्कुल कंडीशन न्यू है, ब्रांड आप लोग अपना नाम बता दें, माई एच एस स्टोर है, ठीक है। और ये आईडी फॉर एग्जांपल आईडी इस बेस के ऊपर बनाते हैं। फॉर एग्जांपल आपको इलेक्ट्रिक वाटर पंप के अंदर आपको तीन चार किस्में हैं, इसकी आईडी बना दें पी पंप ज़ीरो वन, अगली का zero two zero three upload करेंगे। जैसे ही आप ये देखें हैंड वाटर पंप, तो आप लोग ये इस तरीके से कॉमर्स मैनेजर के अंदर अपनी प्रोडक्ट्स को आप लोग अपलोड कर सकते हैं। और आप लोग किस तरीके से इनको फिर सेल परचेज़ और बाकी सारी चीज़ें हैं, इनको मैं आप लोगों को आगे जाके बताता हूँ कि आप लोगों ने किस तरीके से डाटा सोर्सेज और बाकी जो हैं एड्स के थ्रू।